एक क्यानवे दशम्रा दो NIBHS लिदून को सुनने वाले सभी शूताओं को थेमा का प्यार भरा नमस्कार तो सबसे पहले तो मैं प्रॉफेसर नजीकेता जी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ सर आपका बहुत बहुत स्वागत है नमस्कार सबसे पहले मैं जानना चाहूंगी कि आप हमारे शोताओं को कौन सी कहानी और किसकी कहानी सुनाने वाले हैं अगर सबसे भात्पूर्ड विक्क्यों में से खुच की जाये तो एक आदी संक्राशारी हुए वाले हमारे शोताओं जिनों ने सारी मठों की स्तापना की और चारों धाम की स्तापना की बड़े कुशागर बुद्धी के रहे होंगे बच्पन से जिद्ध करते थे कि मा मुझे सन्यस्त होना है हिंदों माई अपने में परंपरा है कि जब तक मा आपको इस बात की अनुमती ना दे कि सन्यस्त हो जाओ तो तुम जाने सकते हैं महावीर जो थे जब तक मा आपको तक भी वो भी नहीं गया तो यह तिन्हों की परंपरा रही है कि मा का आस्षवाद अवश्च्ट है मा जब तक बोले कि नहीं तब तक नहीं तो 9 साल के रहे होंगे उससे पहले से जड़ी करते थी कि नहीं मुझे उस दिफ विता की खोश में जाने दो तो मा वाना करती पर एक बार कथा क्यूं कहती है कि एक बार नहां रहे थे नर्मदा में और अचानश एक ग्राह एक क्रो को पूचा अब तो हां बोल दे अब तो हां बोले माने बोला हां ग्राह छोड़ गया उनको तंकर आये और तभी वो निगल पड़े किस चीज की खोश में उसी दिव्यता की खोश में जो कि इन अंगों के बाहर की है उसी ब्रह्म की खोश में निकल गया तो एक सबढ़ की करते हैं कि यहां कि वो बोलते हैं टेख समय मिर्वान सुतर की रचनाओं हुनिंक भुट्धियों करें तो मैं यह मन हुँ ना यह जो की हर चीजर रखता है दुखी होता है खुश होता थैं नहीं नहां जुत्र जिव्य नचा घ्राण नेत्रे ला ना चक्रोट्र ना तो सुन्ने वाला अंग त्सेंग दिव्यांग बोलते हैं अभी सुनने पाचाइड-श्रम्नुद्यणा जय दूमिय ना थो मैं जीव हों जय चक्ता है नचा घ्राण नेत्रे ना तो सुंग निकान कि आप तो अक्क मतलब हैं और डले हैं अक्क कि यूपर है, नहीं हो निदान ना रूप मैं वही हूं जो कि नहीं या का मतलब में है यह नहीं बोलते हैं आटम के चारों तरफ जो बनता है इलेक्ट्रॉन का घेरा वो लगभग निन्यानमे फिस्दी खाली होता है यानि कि अगर न्यूटियस इदर है तो एक फुट्वाल के ग्राउंड के चारों तरफ कहीं इलेक्ट्रॉन तो यानि कि शरीर का तो खाली-खा है तो यह ठूसकः है तो उमका यानिये माया है ऐसा भ्रमता है कि है और सूत्र की जो निजाद की इते वह अब गंगा में सणान कर अपने टिक्षियों के साल निखारू है है काई विश्वनात के पाँ से तो बॉलते थो तो बहुत रप्तत कसमत kalo परिक्षा अज करते हाट साथ जो आग लगाने वाला चबों शो और राजगनी जिनको मिलता उनकी गर्दन काटने वाया जो वह अपने पतनी के साथ बिलकुल ख्रह था रहा था राभषजगा होगा वाशन ऐसे जोग हो आग लगा आया, होगा और जो मिल गया रवोत हैं कि एक सूर का तुड़ा लिया हूँ आथ में बाल बिल्कुल विखरे हुए तरी बिल्कुल धूमल और इस्ति पत्नी बाकी का सूर का है साल यह वह आ रहे हैं और ताथ में चार कुप्ते जिनके मूह में अभी वह खूं लगा हुए संक्राचारिय विल्कुल अपनी दीटी में अपनी प्रभा में आ रहे हैं गंगास्नाम करते हैं तो देखते हैं कि यह सामने कौन आ गया उद्धरा उद्धरा बगलो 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 विल्कुल चला आता है और यहां संक्राचार आते हैं, आमने सामने खड़े हो जाते हैं, संक्राचार उनके आँखों में लेखते हैं और बोलते हैं उद्धर, तो पूछता क्या है, संगाल पूछता है, इसे हटने के लिए बोल रहे हैं, इस शरीर को, यदि सदा मलीन है, यदि कभी पवित्र नहीं हैं, या इस शरीर के अंदर रहने वाले को, इसका कि कोई आतार नहीं है, इतना सुनते हैं, आदी संक्राचार जैसे एक महीमा, मूर्चित हो जाती हैं, बोलते हैं कि महादेव, अन्नपुर्णा मा, उसात्मों के चार कुते, जो कि चार वेदों के पतीष हैं, वहां से भी संक्राचारे जान जाते हैं, चीज इतना असान नहीं है, संक्राचारे जैसे भी प्रतिवावान व्यक्ति, वहां जोग जाते हैं जहां कि कुछ भी सीखने को हो, तो हमारी सभ्यता संस्क्ति ऐसी रही है, जो कि उस दिल्वी के तलाश में हैं, जो कि इन अंगों के बाहर, यह दिखने वाले चीजों के बाहर हैं, यानि आप कहना चाहेंगे संक्राचारे इतने महान, इतने विद्वान होते हुए भी उनमें तनिक भी अहम है, पर जो थोड़ा बाकि था, उसे भी दूर कर दिया एक सफाई कर्मीन है, फिर मिलेंगे और कहानिया लेकर, तब तक के लिए आप सभी को नमस्कार, और सर, आपका बहुत बहुत धन्यवा, बहुत बहुत बहुत,